रूस और युक्रेन के बीच सेन में सरपर तो योट जारी है ही लेकिन इंटरनेट की दुनिया में साइबर वोर भी लड़ा जा रहा है इस हुद में कई बार युक्रेन की कई जरूरी वेबसाइट को हैक कर लिया गया और इस हैकिंग के पीछे आरोप जड़े गए रूस पर लेकिन अब रूस खुद भी इस हैकिंग के जाल में फज़ गया है यहाँ गाईज अभी कुछी दिन पहले रूस के कई प्रमुख टीवी चैनल और उनके कई मीडिया रेगुलेटर पेज हैक कर लिये गए हैकिंग भी कुछ ऐसी की गई कि उन टीवी चैनल पर कुछ देर के लिए युक्रेन के गाने चलने रगे युक्रेन की टेलिकों वेजंसी ने खुद इस बात की पुष्टी की है लेकिन अभी तक रूस की तरफ से इस हैकिंग पर कोई जवाब नहीं दिये गया गाईज रूस और उक्रेन का ये युद किस तर तक जाएगा ये पर जह नहीं सकता लेकिन ऐसे अमेजिंग जानकारियों के लिए शोई सब्सक्राइब एं लाइक बिलते अगली वीडियो में रूस और युक्रेन के बीच रूस और युक्रेन के बीच जारी है लेकिन इंटिनर्ट की दुनिया में इस युद में कई बार युक्रेन की क्यी जरूरी वेबसाट को हैकि कर लिया गया और इस हैकिंग के पीछे आरोप ज़ड़ेगए रूस पर लेकिन अब रूस खुद भी इस हैकिंग के जाल में प्षग गया है। लेकिन ऐसे अमेजिंग जानकारियों के लिए शेयर सब्सक्राइब एन लाइक मिलता अगली वीडियो में।